हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google image search के बारे में। आप किसी भी इमेज से उसका डिटेल कैसे निकाल सकते हैं, गूगल में सर्च कैसे कर सकते हैं उस इमेज को। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको दो तरीका बताऊंगा। पहला तरीका, आप अपने गैलरी से उस इमेज के बारे में पता लगा सकते हैं बिना गूगल सर्च किए हुए, और दूसरा तरीका मैं आपको गूगल में इमेज को सर्च करके बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम है सनी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Descent tech. तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना गूगल का फ़ोटो ऐप को ओपन कर लेना है। हालांकि ये सारा मोबाइल्स में जितने भी एंड्रॉयड फ़ोन है उस पर ऑलरेडी इंस्टॉल होते हैं, लेकिन अगर आपके फ़ोन में इंस्टॉल नहीं है तो इसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके मदद से हम लोग आसानी से किसी भी पिक्चर का आप आ, मतलब बिना गूगल पे सर्च किए हुए उसको आसानी से पता लगा सकते हैं। इसको कैसे पता लगाना है मैं आपको अभी बताता हूँ। दोस्तों, ये एक इमेज है जो कि मुझे पता नहीं है किस चीज़ का इमेज है, बस मेरे व्हाट्सएप में आया, मुझे ये पता नहीं है किस चीज़ का इमेज है, लेकिन मैं इसको जानने के लिए बहुत एक्साइटेड हो रहा हूँ। तो मुझे ये इमेज को कैसे सर्च करना है, आपके पास दो तरीके हैं। आप इस गूगल फ़ोटो ऐप की तरह मतलब इससे भी निकाल सकते हैं और गूगल में डायरेक्ट जाके Google image search से भी निकाल सकते हैं। तो पहले हम लोग इससे सर्च करके देखते हैं गूगल फ़ोटो ऐप की मदद से। अगर इससे अच्छा सर्च हो जाता है तो वहाँ फ़ोटो से गूगल फ़ोटोज़ मतलब वहाँ पे सर्च करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा होगा नीचे गूगल लेंस टाइप का एक ऑप्शन, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना। तो दोस्तों, इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ नीचे पूरा एकदम जिसका डिटेल क्या है इस चीज़ के बारे में पूरा एकदम खुल के आ चुका है। ये क्या है, ओलंपिक फ्लेम है। दोस्तों, यहाँ पे पूरा डिटेल एकदम खुल के आ गया, आप देख सकते हैं। हमने इसमें कुछ नहीं किया, बस अपने गैलरी में गए हैं और इसमें जो ऑप्शन था उसको हमने क्लिक किया बस। तो दोस्तों, ये था पहला तरीका। आप इसको एक सिंपली से आप अपने मिनिमाइज बटन को एक बार जोर से क्लिक करके आप किसी भी फ़ोटो को आप सिंपली क्लिक करके भी उसका पता लगा सकते हैं। मैंने मिनिमाइज बटन को क्लिक किया तो मेरे यहाँ पे गूगल असिस्टेंट ऐप यहाँ पे खुल के आ चुका है। तो यहाँ पे भी दोस्तों नीचे में एक ऑप्शन मिलता है गूगल लेंस करके, यहाँ से भी आप चाहें तो पता लगा सकते हैं। जैसे कि मेरा यहाँ पे कोई एक डब्बा पड़ा हुआ था, इसके बारे में हम लोग कुछ जान लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने को कोई क्रीम था, पता नहीं वो कौन सा क्रीम था, उसके बारे में जानने के लिए मैंने इसमें सर्च किया तो यहाँ पे पूरा डिटेल आ चुका है कि ये क्या चीज़ है क्या नहीं है।
मैंने ये अभी जैसे कि कोई मेडिकल स्टोर से क्रीम लाया हुआ था, उसका बस ये कवर था ऊपर का। तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं, इस तरह से आप किसी भी इमेज को पता लगा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे दोस्तों हम लोग दूसरा तरीका को भी यहाँ पे जान लेते हैं कि उससे हम लोग कैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो दोस्तों क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग को Google.com सर्च कर लेना है। Google.com सर्च करने के बाद दोस्तों ऊपर में आपको थ्री डॉट्स दिख रहे हैं, वहाँ पे हम लोग को डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर देना। डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करते ही दोस्तों हम लोग एक हम लोग कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा गूगल का खुल के। तो दोस्तों वहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं जीमेल का बटन, बगल में एक इमेज का ऑप्शन दिया हुआ है, तो वहाँ पे हम लोग को क्लिक करना। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे रिटर्न लिख, लिखने के जगह आप यहाँ पे इमेज का यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पे हम लोग कैमरा का बटन दिया, वहाँ पे सिंपली हम लोग सर्च करेंगे वहाँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप कोई इमेज का यूआरएल डाल के सर्च कर सकते हैं या फिर हम लोग अपलोड भी कर सकते हैं। कोई भी इमेज आपके गैलरी में उसको सिंपली आपको अपलोड कर देना है। तो यहाँ पे हम लोग फाइल चूज़ कर लेते हैं जो हम लोग को गैलरी में आपको सर्च करना है जिसके बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग जिस तरह देख सकते हैं, आप अपने गैलरी में चल के हम लोग को अब इमेज को उस इमेज को सर्च कर लेना है। जैसा कि मैंने ये इमेज आपको गूगल लेंस में भी करके दिखाया है, तो इसमें भी करके देख लेते हैं कि सेम रिजल्ट आता है कि नहीं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके बारे में, ओलंपिक फ्लेम के बारे में टोटल जो इसका इंफॉर्मेशन है इमेज का खुल के आ चुका है यहाँ पे। तो दोस्तों बस आपको इतना सिंपल सा तरीका था, आपको बस इसी तरह का आ, यही टेक्निक यूज़ करके आप किसी भी इमेज को आप आसानी से गूगल पे सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।